हेलो गाइज, मैं खुशी आपका स्वागत करती हूँ HJ news में। गाइज, मैं आप लोगों को आज एक ऐसी महिला के बारे में बताने जा रही हूँ जिनकी एज 75 है और अभी उनको लाइसेंस बनवाना पड़ गया है। और चलिए जानते हैं लाइसेंस बनाने की वजह क्या है। पर उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए कि नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच पाए। और अगर जानकारी अच्छी लगी तो एक Like ठोकते हुए भी ज़रूर जाइए। तो शुरू करते हैं आज की न्यूज़। ये खबर हमारे सामने पिलबारी से आ रही है, जहां पर विनी नाम की 75 ईयर की एक ओल्ड महिला है, बुजुर्ग महिला है, और उनको अचानक से ही लाइसेंस बनाने के लिए उनको सोचना पड़ गया। और उसकी वजह ये है कि उनकी एक बड़ी बहन है और उनको चेकअप करवाने के लिए हर वक्त उनको हॉस्पिटल लेके जाना पड़ता है, उनको कहीं पे बाहर जाना होता है, बीच किनारे जाना होता है, घूमना होता है, तो उनको वो गाड़ी में बिठा के ही लेके जाना चाहती है, वो कभी भी किसी की मदद नहीं लेना चाहती। तो इसीलिए विनी ने ये डिसीजन लिया कि वो लाइसेंस बनाएगी। तो उनकी लाइसेंस बनाने के लिए एक संस्था ने मदद की और जब वो ड्राइविंग लाइसेंस बनाने के लिए वहाँ पर गई, वहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस बनाने के लिए और टेस्ट वगैरह करने के लिए वहाँ पर गई, पहले तो वो घबराई हुई थी, फिर उनके साथ थोड़ी कम्युनिकेट किया गया, उनके साथ थोड़ा बात किया गया। बात करने के बाद उन्होंने ड्राइविंग लाइसेंस का जो टेस्ट रहता है उसको कंप्लीट किया और उसके बाद ड्राइविंग लाइसेंस उनके हाथ में आया, जिससे वो काफ़ी ज़्यादा खुश हैं और वो निर्भर हैं। और वो यही चीज़ बोलती हैं कि हर किसी को निर्भर रहना चाहिए और किसी के ऊपर डिपेंड नहीं होना चाहिए। पर मेरी बहन की तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और हर वक्त मुझे उनको हॉस्पिटल लेके जाना पड़ता है और मैं किसी के सहारे पे नहीं रह सकती हूँ। मैं हूँ, मेरी बहन है और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि मेरा इस वक्त ड्राइविंग लाइसेंस बन गया है और सब लोगों को ड्राइविंग लाइसेंस बनाना चाहिए। तो गाइस, यहाँ पर एक ऐसी चीज़ आ जाती है कि जो कि आप लोगों को पता है कि इंडिया में काफ़ी ज़्यादा ड्राइविंग लाइसेंस को लेके, ये सब डॉक्यूमेंट्स को लेके काफ़ी ज़्यादा बवाल खड़ा हो चुका है। तो जहाँ पर 75 ईयर की एक लेडी ड्राइविंग लाइसेंस अब बना सकती है, तो अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो जल्दी जल्दी उठिए और अप्लाई कीजिए और ड्राइविंग लाइसेंस बनाइए। I hope guys इसके बारे में, इनके बारे में जान के आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए। अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो कमेंट कीजिए, अगर आपके पास नहीं है तो कमेंट कीजिए, और अगर आप बहुत जल्दी बनवाने वाले हो तो भी कमेंट कीजिए और साथ के साथ ड्राइविंग लाइसेंस करके कमेंट ज़रूर कीजिए और एक Like ठोकते हुए ज़रूर जाइए। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त। बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार।
अगर ये खबर आपको पसंद आई हो तो आप वीडियो को Like करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching HJ news.